आज हम सूजी का एकदम नया और आसान सा नाश्ता बनाएँगे। और फ्रेंड्स, इस मज़ेदार से नाश्ते को आप झटपट से बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। कम समय में बनने वाला बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता है। और इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ हमने सूजी ली है, एक कप सूजी ली है। तो फ्रेंड्स, सूजी मोटी बारीक जो भी हो आप ले सकते हैं। अगर मोटी सूजी हो ना, उसे आप एक बार मिक्सी जार में डालकर ग्राइंड कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, suji ka nashta बनाने के लिए हमने एक कप सूजी ली है और हमें क्या करना है, एक कढ़ाई लेनी है। तो गैस पर एक कढ़ाई को रख देते हैं और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। तो ऑयल ज़्यादा नहीं डालना है हमें, बिल्कुल थोड़ा ही ऑयल डालेंगे। दो छोटा चम्मच, जो छोटा चम्मच होता है ना, बस दो छोटा चम्मच भर के ऑयल डालेंगे। आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे ज़ीरा। ज़ीरा जैसे ही क्रैकल हो जाता है फ्रेंड्स, तो हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो फ्रेंड्स, पानी हम इसमें डेढ़ कप डालने वाले हैं क्योंकि सूजी हमने एक कप ली है। तो यहाँ आधा, यहाँ मैंने आधा मेज़रमेंट का कप लिया है, जिससे हमने इसको तीन बार भर के डाल देना है। तो ये टोटल हो जाएगा डेढ़ कप, ठीक है ना। तो डेढ़ कप हमने पानी डाला है। तो अब इस क्या करना है, हमें सूजी डालनी है। तो सूजी को थोड़ा थोड़ा हम डालते जाएँगे, एकदम से नहीं डालेंगे, वरना क्या होता है कि लम्स पड़ जाते हैं। आपको सूजी को थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालना है। तो देखिए, सूजी हमने पूरी डाल दी है और गैस की फ्लेम इस टाइम पर हाई है। हाई फ्लेम पे बराबर हम इसे चलाते जाएँगे जब तक सूजी अच्छे से फूल नहीं जाती है और फूल कर एक डो फॉर्म में नहीं आ जाती है, बस जब तक हम इसे बराबर चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स, सूजी को फूलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी से सूजी फूल जाती है और आप देखेंगे सूजी अच्छे से फूल गई है और एक डो फॉर्म में आ गई है। तो फ्रेंड्स, क्या करेंगे, हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सूजी को इसी तरह से हम ठंडा होने के लिए छोड़कर रख देंगे। बाकी हम आगे की स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे। बस सूजी को ऐसे ही आप छोड़कर रख दीजिएगा फैलाते हुए। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ मैंने स्टफिंग को बनाने के लिए फ्रेंड्स दो मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हैं। आलू को हमें अच्छी तरह से ग्रेट कर कर ले लेना है। तो बारीक वाला ग्रेटर लिया है मैंने इसे ग्रेट करने के लिए। अगर आपके पास मेशर हो तो उससे भी मेश कर लीजिएगा या फिर आप इसे हाथों से भी मेश कर सकते हैं। तो बस आपको ये ध्यान रखना है, थोड़ा बारीक ही आप इसे मेश करिएगा। और देखिए, जब आलू दोनों ही इस तरह से मेश हो जाते हैं, देखिए आप कितने अच्छे बारीक हो गए हैं। हमें इसी तरह से आलू को बारीक ही कर लेना है। तो फिर इसमें अब हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे। आप चाट मसाला पाउडर डाल सकते हैं। थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाला है हमने इसमें और थोड़ी ही हमने इसमें सौंफ डाली है, टेस्ट अच्छा आता है, आप इसे ज़रूर डालिएगा। और थोड़ा ही हमने इसमें चिली फ्लेक्स डाले हैं, तीखी लाल मिर्च का पाउडर डाला है और बारीक कटी हुई प्याज डाल रहे हैं। आप अगर खाते हो तो डालिएगा, वरना इसे स्किप कर दीजिएगा। प्याज से भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हम इसमें धनिया पाउडर डाल रहे हैं और थोड़ा ही हम इसमें डाल रहे हैं भुने हुए ज़ीरे का पाउडर।
तो फ्रेंड्स, और भी अगर इसे आप चटपटा बनाना चाहते हो तो आप इसमें और भी चीज़ें डाल सकते हैं और डालकर अच्छे से चटपटा बना सकते हैं। तो बस हमें इसमें और कुछ नहीं डालना है, इतनी चीज़ों में ही बहुत ही मज़ेदार सा ये हमारा स्टफिंग बनकर तैयार होगी। तो बस इसी तरह से अच्छे से मिला लेते हैं, आसानी से मिल जाता है क्योंकि आलू हमने काफ़ी बारीक कर लिए थे। तो अच्छे से मिला लेने के बाद बस इसको हमें एक साइड रख देना है। आप चाहें तो इसमें लास्ट में हरा धनिया भी डाल सकते हैं, मैं इसमें हरा धनिया नहीं डाल रही हूँ। तो चलिए एक स्लरी रेडी कर लेते हैं हम यहाँ पर। अब एक बाउल ले लेते हैं, इसमें हम डालेंगे वन थर्ड कप गेहूँ का आटा। आप मैदे की भी स्लरी बना सकते हैं। और अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और चिली फ्लेक्स डालेंगे और हम इसमें काली वाली तिल डालेंगे। आप इसमें ब्राउन तिल भी डाल सकते हैं। और स्लरी में हम डाल रहे हैं बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो जैसी मर्ज़ी हो आप वैसी स्लरी बना सकते हैं। इतनी चीज़ों से ही आप बनाएँगे, बहुत ही मज़ेदार टेस्टी क्रिस्पी सी ये स्लरी बनेगी जिससे कि काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। अब क्या करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसका एक घोल रेडी कर लेना है। अच्छा, आपको ये ध्यान रखना है कि घोल बहुत ज़्यादा गाढ़ा और बहुत ज़्यादा पतला मत रखिएगा। थोड़ा सा हम इसको फ्लोइंग कंसिस्टेंसी में रखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ हमने स्लरी रेडी कर ली है और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली है। बस इसी तरह की हमें स्लरी रेडी करना है। तो स्लरी फ्रेंड्स हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए अब आगे की ओर बढ़ते हैं हम। तो फ्रेंड्स देखिए, सूजी को हमने पका कर रखा था ना, बहुत अच्छे से ये ठंडी हो चुकी है। तो पहले तो अभी हम इसे अलग बर्तन में नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि कढ़ाई फैली हुई है, इसी में हम इसे अच्छे से मसलेंगे और मसलते हुए इसे हम एक डो फॉर्म में ले आएँगे, क्योंकि इसमें क्या होगा, ये काम आसानी से हो जाएगा। पूरी तरह से ये ठंडी हो चुकी है, तो अच्छी तरह से हम मसल लेंगे और मसलते हुए इसे डो फॉर्म में लाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस रेसिपी को बनाना चाहते हैं तो आपको वीडियो को पूरा देखना है और ध्यान से देखना है। अगर आप आधा अधूरा वीडियो देखकर रेसिपी बनाते हैं तो जो ये रेसिपी आपकी गड़बड़ हो सकती है। आपको पहले वीडियो को फुल वॉच करना है, फिर आपको इस रेसिपी को ट्राई करना है, तो ही जो ये रेसिपी आपकी अच्छे से बनकर तैयार होगी। तो देखें आप, दोनों ही हाथों से अच्छे से मसलते हुए हमने इसका डो रेडी कर लिया है। अब हम कढ़ाई को अलग कर देते हैं, इसे अलग बर्तन में निकाल लेते हैं। और एक अलग बर्तन में निकालने के बाद फ्रेंड्स क्या करेंगे, हम एक छोटी सी बॉल तोड़ेंगे और इसको हमें अच्छे से मसलते हुए हथेली पे इस तरह से फ्लेट कर लेना है। और जो हमने स्टफिंग रेडी करी है ना आलू की, वो हमें स्टफ करना है, इस तरह से रखेंगे। तो जितनी आ जाए उतनी रखिएगा, ऊपर से कवर करते जाइएगा। आप, आप चाहें तो इसमें कोई भी डिज़ाइन देकर इस मज़ेदार से नाश्ते को बना सकते हैं। मैं सिंपल इस नाश्ते को गोल ही साइज़ में बना रही हूँ, जैसे कि टिक्की बनती है ना, बस उसी तरह से हम इस नाश्ते को बनाएंगे तो ये आसानी से बन जाएगा। और ये suji ka nashta है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। देखिए बहुत अच्छे से ये रेडी होकर तैयार हुआ है और इसमें जो क्रैक पड़ रहे हैं तो इसमें टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि हमने जो स्लरी रेडी करी है ना उससे ये कवर हो जाएगा। तो एक हमारी यहाँ पर देखें आप नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। तो दूसरा नाश्ता भी हम सेम उसी प्रोसेस से बनाएंगे। अच्छे से गोल हाथों पे करते हुए इस तरह से हथेली पर फ्लेट कर लेंगे और एक चम्मच भरकर हम इसमें आलू की स्टफिंग रखेंगे। कवर कर देंगे, अच्छी तरह से कवर कर देना है। तो फ्रेंड्स, आपको जो भी डिज़ाइन देकर इस नाश्ते को बनाना हो ना तो आप बना सकते हैं। मैं सिंपल ही इस नाश्ते को बना रही हूँ। और फ्रेंड्स, इस प्रोसेस से हम सारा नाश्ता बनाकर आपको दिखा देते हैं। तो फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी रेसिपी है। अगर आप समोसा कचौड़ी खाने के शौकीन हैं तो आप एक बार इस नाश्ते को ज़रूर बनाइएगा। आपको ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही सिंपल है और बहुत ही टेस्टी है। तो यहाँ देखें आप, सारे ही हमने यहाँ पर नाश्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं और इतने डो में हमारे काफ़ी ज़्यादा नाश्ता बन गया है। हमने एक कप सूजी ली थी और एक कप सूजी में काफ़ी सारा नाश्ता बना है। तो चलिए अब हम इसे आपको फ्राई कर कर दिखाएंगे। तो फ्राई करने से पहले जो हमने स्लरी को रेडी करा था ना, एक बार उसे हम चम्मच से चला लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है कि पानी ऊपर रह जाता है और आटा नीचे रह जाता है। तो एक बार मिला लीजिएगा। फिर जो हमने टिक्की बनाकर रखी थी उसे हम इसमें डिप करेंगे और फॉक की हेल्प से निकालेंगे। इससे सारा एक्स्ट्रा जो भी होगा ना निकल जाएगा। और एक्स्ट्रा स्लरी निकलने के बाद जो ऑयल को हमने यहाँ पर गर्म होने के लिए रखा था ना, ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। तो जितना भी हमारा suji ka nashta इसमें आ जाता है हम सारा ही इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग वीडियो फुल वॉच कर लेते हैं लेकिन लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते हैं। आप लोग से हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ये बिल्कुल फ्री होता है और इसी तरह से आपको मेरे चैनल पर नई नई रेसिपीज़ देखने को मिलती रहेगी। और फ्रेंड्स, हमेशा ही मैं आप लोग के लिए नई नई रेसिपीज़ लेकर के आती रहती हूँ, जिससे कि आप लोग कुछ नया सीख पाएँ। तो फ्रेंड्स देखिए, नाश्ता पूरा हमारा आ चुका है और इसे हम हाई फ्लेम पर फ्राई कर रहे हैं। आप इसे स्लो फ्लेम पे मत फ्राई करिएगा, क्योंकि क्या होगा, ये ऑयल ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेता है। आप इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे ना तो ही ये अच्छा क्रिस्पी करारा फ्राई होगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इसे हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। और जब अच्छा सा कलर आ जाता है ना तो इसे हमें फ्लिप करते जाना है। तो आप देख सकते हैं एक साइड से अच्छा सा कलर आ गया है। बस हमें इतना ही गोल्डन कलर आने तक ही इसे फ्राई कर लेना है। थोड़ा डार्क चाहते हो आप तो और फ्राई कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं इसे सिर्फ गोल्डन ही कलर आने तक फ्राई कर रही हूँ और आप देखेंगे एक साइड से बहुत ही अच्छा सा कलर आ चुका है। तो फ्रेंड्स सेम इसी तरह से दूसरे साइड से भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए जब दोनों ही साइड से अच्छा गोल्डन कलर आ जाता है तो फ्रेंड्स हम एक एक करके इसे निकालते जाएंगे। और देखिए कितना अच्छा हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में भी आपको ये उतना ही टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार और आसान सी रेसिपी है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो देखिए बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार सा फूला फूला सूजी का हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए इसे हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसे टोमेटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ जैसा मन चाहे सर्व कर सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। या फिर इस मज़ेदार से नाश्ते को आप बिना केचप के साथ भी खाएंगे ना तो भी ये टेस्टी लगेगा।
और फ्रेंड्स, इस नाश्ते की ख़ास बात यह है कि ये काफ़ी देर तक क्रिस्पी बना रहता है, सॉफ्ट नहीं होता है। मैं आपको इसे अंदर से चेक कर कर भी दिखाऊंगी। आप देखें कितनी अच्छी इसकी आलू की स्टफिंग दिखाई दे रही है और कितना गर्मा गर्म यह हमारा मज़ेदार सा suji ka nashta बनकर तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है, एक बार ट्राई करना तो इसे बनता ही है। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे काफ़ी ज़्यादा नाश्ते की रेसिपीज़ अपलोड हैं, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। आपको मेरे चैनल पर तरह-तरह के नाश्ते की रेसिपीज़ देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आप इस मज़ेदार से नाश्ते को बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बच्चे बहुत ही शौक से इसे खाना पसंद करेंगे और आपसे बार-बार इसी मज़ेदार से नाश्ते की डिमांड भी करेंगे। और अगर आपके घर मेहमान भी आ जाते हैं तो उन्हें भी बनाकर इसे खिलाइए, मेहमानों को भी ये नाश्ता काफ़ी पसंद आएगा। और फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी मिनटों में बनने वाला नाश्ता है। ज़्यादा बनाने में इसे मेहनत और टाइम नहीं लगेगा। झटपट से ढेर सारा आप एक कप सूजी से नाश्ता बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। उम्मीद है आपको आपके घर में सभी को ये मज़ेदार सी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साथ ही फैमिली और फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये टेस्टी मज़ेदार सूजी आलू के नाश्ते की ये रेसिपी कैसी लगी।